इस्प्रेस कॉंफरेंस में बहुत-बहुत स्वागत है। हरियाना के गाओं-गाओं में। और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने ये बीडा उठाया है। जिस तरीके से जब ये पहलवान जीत करके आए तो आप सबने देखा होगा जिस वक्त वो तिरंगा ओड करके स्टेडियम में चक्कर लगाते हैं। जब वाँ राष्ट्रगान बज़ता है तो सारे लोग टीवी पे देखके गौरवान मित महसूस करते हैं। किसी जाती का हो, किसी मजहब का हो, देश के किसी हिस्से का रहने वाला हो, सब कहते हैं तो मेरे देश के खिलाडी ने पदक जीता है, सब उसमें गौरव अनुभव करते हैं। प्रधान मंत्री जी भी बढ़ाई देते हैं इनको, जब ये जीत करके आते हैं, हमारे मुख्य मंत्री भी बढ़ाई देते हैं, जब ये जीत करके आते हैं, और किसी पार्टी का कोई नेता हो, सब इनको बढ़ाई देते हैं, सब चाहते हैं कि उस गौरव में से थोड़ा स इस्सा उनको मिल जाए जो इनोंने अर्जित किया देश के लिए लेकिन आज जब इनके उपर अत्याचार हो रहा है आज जब ये प्रताडित किया जा रहा है इन खिलाडियों को परिशान है ये तब वो उस पे ये कहना कि ये किसी पार्टी का मुद्दा है ये किसी जाती का मुद्दा है, ये किसी प्रदेश का मुद्दा है, मुझे लगता है कि वो राष्ट्रिय गौरव को अपमानित करने जैसा है, और हमको बहुत दुख होता है, जब हमारे देश के प्रदानमंत्री इन खिलाडियों के जीतने पर तो मैसेज करते हैं, बधाई देते हैं, हमारे देश के प्रदानमंत्री इनको अपने घर बुला करके डिनर पर बुलाते हैं, और उसको एक मीडिया इवेंट बनाते हैं, लेकिन आज जब इनको प्रताडित किया जा रहा है, तो उनकी तरफ से ना एक बयान आया, ना एक ट्वीट आया, ना उन्होंने क कोई मैसेच छोड़ा किसी तरीके का, ना उनका कोई नेता जंतर मंतर पर पहुंचा, तो यह बहुत ही दुखद है, शर्मनाक है, इसलिए हम इस पूरे आंदोलन के साथ खड़े हैं, पूरी ताकत के साथ, आज दनोदा गाओं में भी धरना चल रहा है, वहाँ पर हम उसको समर्थन देने गए थे, और शाम को, खटकर गाओं में भी हम पंचायत हो रही है गाओं की, उसमें शामिल होने जा रहे हैं, अपनी बात रखेंगे, गाओं के लोग अपनी चर्चा करेंगे, हम भी उसमें अपनी बात रखेंगे, और गाओं गाओं में हर्याना के, मैं पास-पास के गाउं के साथ इकठा हो के कहीं और धर्ना देना है। जन समवाद के नाम से आजकल एक PR exercise चला रहे हैं। अलग-अलग district में जाते हैं। वहाँ पर बहुत ही restricted entry के साथ अपने कारेकरताओं को इकठा करते हैं। और passes बना के बकायदा entry नाम से करकरके अपने कारेकरताओं को अंदर आने देते हैं। जनता को अंदर जाने नहीं देते हैं। जनता को उनके वाजिब सवाल पूछने नहीं देते हैं। तो इसलिए आम आदमी पार्टी ने ये फैसला किया है। कि अब मुख्यमंत्री आगे जहां भी जन समवाद के लिए जाएंगे। अभी तो वो कल पर सों सिर्षा की तरफ जा रहे हैं। तो वो जहां भी जन समवाद के लिए मुख्यमंत्री जाएंगे। आम आदमी पार्टी के कारेकरता भी जनता का हिस्सा होने के नाते। बहुत ही सब ने तरीके से उस कारेकरम में शिर्कत करेंगे। और जनता के जो वाजिब सवाल हैं, वो मुख्यमंत्री से पूछेंगे, ये जो सरकार की सूनियोजित PR exercise है, अब ये नहीं चलने दी जाएगी, कि BJP के कारे करता सवाल पूछेंगे, और BJP के मुख्यमंत्री जवाब देंगे, जग हसाई तो उसमें भी बहुत हो चुकी है, उसमें भी बहुत लोग मजाक उड़ाते हैं, उनके जनता से जुड़े हुए असली मुद्धें, उनके उपर सवाल पूछा जाएगा, अगर वो सरसा में जाएं, और उनसे ये ना पूछा जाए, कि उस इलाके में ड्रग्स का, नशे का कारोबार लगातार क्यों बढ़ता जा रहा है, उनके सरकार क्या कर रही है, तो वाजिब सवाल नहीं होगे, फिर इसका मतलब PR exercise हो रही है, अगर उनसे ये ना पूछा जाए, कि जो family ID के अंदर जिस तरीके से घोटाला हुआ, जिस तरीके से सारे family IDs गलत बना के लोगों की pension काट दी गई, वो क्यों हुआ कब तक दुरूस्त होगा, लोगों की क्या गलती है उसमें, उनको क्यों भुगतना पड़ रहा है, तो फिर वाजिब सवाल नहीं होगे, अगर उनसे ये ना पूछा जाए, कि प्रॉपर्टी ID के नाम पे, सिर्सा में लोग अभी धरना भी दे रहे हैं लगातार, और पहले भी बहुत परिशान हुए, हर शहर में परिशान है, वहाँ पर उसको ठीक करने के लिए कुछ क्यों नहीं किया जा रहा है, उसके लिए लोगों को क्यों भुगतना पड़ रहा है, तो फिर वो सही सवाल नहीं होगे, फिर पियार एक्सरसाइज होगी, इसलिए अब ये जन जिसको मुख्यमंत्री ने इसलिए शुरू किया था, कि लोगों से चर्चा कर सकें, लोगों के बीच में जा सकें, आम आदमी पार्टी ने ये बीड़ा उठाया है, कि उनके इस कारेकरम को अब सही में सकस कराना है, इसको सही में जन समवाद बनाना है, और जनता के जो मु की है, तो जनता से जुड़े हुए वाजिब मुद्दों पर सवाल करेंगे, मैं मुझे उम्मीद है कि मुख्यमंत्री सभी लोगों का स्वागत करेंगे अपने कारेकरम में, और उन मुद्दों पर उनका सामना करते हुए सही तरीके से जवाब भी देने, आपकी पोई सव का, मोदी जी की आदत बन चुकी है, उनको ये बरदाश्त नहीं हो रहा कि किसान अंदोलन में उनको हरियाना के पंजाब के किसानों के सामने घुटने टेकने पड़े गए, उनके अंकार को बहुत ठेस पहुची है, इसलिए वो बार बार हमारा पेशेंस टेस्ट करना चाह है, लेकिन इस बार हमारी आनबान और शान का सवाल है, हमारी बहन बेटियों के मान सम्मान का सवाल है, मैं खुली चुनौती देता हूं उनको और मैंने पहले भी कहा है, हरियान भी खून में नहीं है अपनी बहन बेटियों के मान सम्मान के साथ खिलवार को बरदाश्त करन खुन की आखरी बून तक लड़ेंगे, फिर घुटने टेकने पड़ेंगे मोधी जी को, क्योंकि अंकार तो रावन खा भी नहीं टिकाई है, तो चीजी क्या है उनके सामने, इनको फिर घुटने टेकने पड़ेंगे, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ इनके अंकार की वज़े से है कि एक बार घुटने टेकने के बाद भी इनको ये लगता है कि उस किसान अंदोलन में मुझे पीछे हटना पड़ा इसलिए वो बदला ले रहे हैं हरियाना के साथ आसपास के इलाके के साथ जिसको ये जाना जाता है कि ये अपनी बात प्याड जाएं तो अपनी बात के लि पहलवानों का समर्थन कर रही हैं मुझे कोई पार्टी बीजेपी के अलावा बता दीजिए जो इन पहलवानों का समर्थन नहीं कर रही है जब सारी पार्टीया इनका समर्थन कर रही है तो फिर किसी एक पार्टी का कोई नाम लेने का मतलब ही नहीं बनता और हमारे लिए तो ये राजनेतिक मुद्दा ही नहीं, हम तो देश का नागरीक होने के नाते, जब हमने उस वक्त गौरव महसूस किया जब यह जीते तो आज हमारा फर्ज बनता है कि इनके दुख में साथ नहीं, तो इसलिए पूरा हरियाना, पूरा पंजाब, उत्तर प्रदेश, सब साथ खड़े पूरे देश का मुद्दा है, ये देश के हीरो हैं, और ये जो बच्चियां जो बैडल जीत करके लाई थी, ये देश के स्टार हैं, इनके साथ अगर अप मान होगा, कल को अमारे सामने तो सवाल ये भी है हरियाना के लोगों के सामने मैं बार बार ये कहता हूँ अलग अलम मंच से कहता हूँ आप लोगों के सामने सवाल ये भी है कि अगर संदीप सिंग वाली गटना जैसे होई हरियाना एक बेटी ने आवाज उठाई वो ना मंत्री पद से हटा ना वो हरियाना उलम्पिक संग के अदेश्पद से हटा, आज भी मंत्री बना हुआ है, दरकिनार कर दिया गया उस बेटी के आवाज को, हमने संगर्ष भी की आवाज भी उठाई लेकिन उसको सरकार ने सुना ने, ये दूसरा वैसा मुद्दा है, अब केंदर में वैसा ही हो हरियाना को प्रदेश के तौर पे इतना बड़ा नुकसान होगा, कि ये जो हजारों मेडल, सेकडों मेडल हमारे बच्चे लेकर के आते हैं, कोई भी पेरेंट्स अपनी बच्ची को ऐसे माहौल में नी भेजेंगे, जहां पे उत्पीडन करने वालों के खिलाफ करवाई न प्रदेश के लिए जादा होती है, और आप अपने नौकरी में और बाकी कामों में उल्चे होते हैं, तो समय हो सकता है, कोई कम दे रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं कह सकते कि किसान अंदोलन के वक्त शेहरों में उसको समर्थन नहीं मिला था, पुरजोर तरीके से पूरा समर्थ मिला था, वहाँ भी शेहरों में जाके कौन बसा हुआ है, हमारे गाउं से किसानों के बेटे ही जाके बसे हुए है, किसानों के बेटियां जाके वहाँ बसी हुई है, और ये जब पहलवान जीतते हैं, मैंने बार बार ये का, जब ये पहलवान जीतते हैं, तो शेहर गाउ ना दर्म देखते हैं, अब जब इनकी समस्या आई, जब इनके दिक्कत आई, इनकी आँख में आसू है, तो उनको सब कुछ नजर आने लगा कि शहर भी अलग, गाओं भी अलग, जाती भी अलग, स्टेट भी अलग, सब कुछ नजर आने लगा, मुझे लगता है कि जब आप खुशी में इनके साथ शामिल थे तो आज इनके उत्पिडन में इनके दुख में भी इनके साथ शामिल होना चाहिए और सब लोगों को मिलके लड़ना चाहिए शेहरों में भी लोग तैयार है लोगों में बहुत गुस्सा है भारते जंतर पार्टी को ले करके और उनके ऐसे अगर आपकी बेहन बेटियों का मुद्दा आप से जुड़ा हुआ नहीं है तो खटर जी आप भी हरियाना के मुख्यमंत्री नहीं है, हरियाना के लोग आपको अपना मुख्यमंत्री मानने से इंकार कर दें। का फर्स बनता है, हम वहाँ जाएंगे और कार्टी के कार्यकरता बनके जाएंगे, जब हम उपन अनॉंस्मेंट कर रहे हैं तो पूरा प्रदेश देखेगा, अगर हमको मैं तो मुख्यमंत्री जी से कह रहा हूं, मैं तो उनको आवान कर रहा हूं कि हम खुले में कह रहे हैं और जब हम नेत्रित्व ये कह रहा है, पूरी responsibility के साथ, कि हमारा कोई कार्यकरता किसी तरीके का कोई hurdle नहीं बनेगा, कोई बत्तमीजी नहीं करेगा, हम सिर्फ सवाल पूछेंगे, और सवाल पूछना जनता का हक है, अगर हम उन कार्यकरम में जाएंगे, और हमको उन कार्य कार्यकरम में पुलिस जाने नहीं देगी, हमारे कार्यकरताओं को डिटेन करेगी, हमें उन कार्यकरम में एंटर करते हुए गिरफतार किया जाएगा, पूरा प्रदेश देखेगा कि किस तरीके से धकोसला प्यार एक्सरसाइज की जा रही है, जनसमबाद के नाम पे, वो तो इतने बोले लोग हैं कि अभी तो 24 गंटे मांगना भी शुरू नहीं किया, उन्होंने तो बावा ने ये काया कि 8 गंटे की बजाए 12 गंटे बिजली दे दीजी, उस पर भी मुख्यमंतरी ने का बैठ जाओ भी बैठ जाओ, 8 गंटे जादा नहीं मिलेगी, जो करना करो थोड़ी जा रहे हैं, हम भी उस जनता का हिस्सा हैं, हम भी वोट डालते हैं, हम भी डेमोक्रेसी का हिस्सा हैं, तो हमारे कार्यकरता उस जन समबाद में जनता बनके, जनता के साथ मिलके जाएंगे, और अपने सवाल पूछेंगे, और अगर मुख्यमंतरी के पास उन सवा इस तरीके के जहां बयान हो जहां पुलवामा की घटना के बाद किसी ने कहा उपरा जेपाल जी को कि चुप रहे जाई है आप बोलिये मत इस पर ऐसी अगर शासन चल रहा हो देश के अंदर तो ऐसे व्यक्ति के अहंकार को चुनोती देना लोकतांत्रिक व्यवस्था में हर विपक्षी पार्टी का धर्म है और जब विपक्षी पार्टी चुनोती देती हैं तो उनको इस तरीके से फरजी केस लगा के उनके लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन करके उनको जेल में डालके उनके लाटियां चलाके उनको रोकने की और तानाशाई चलाने की कोशिश हो लेकिन सुप्रीम कोर्ट हमारे लोकतंतर का एक बहुत महतुपूर्ण हिस्सा है जब जब लोकतंतर का कोई टुकडा या कोई पाया डगमगाने लगे तो उसको थामना सुप्रीम कोर्ट का काम है हम साधुवाद करते हैं सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद देते हैं कि उन्हों से दिल्ली के लोगों को फायदा नहीं होगा हरियाना के लोगों को भी कल के फैसले से बहुत बड़ा फायदा होने वाला है हमारे हजारों बच्चे बच्चियां महाँ पर नौकरी करते हैं दिल्ली के लग लग भी भागों में कच्चे करमचारियों को जैसे हम पंजाब में जैसे नई नौकरिया निकाल रहे हैं, अब दिल्ली में वो विवस्था भी हमारे हाथ में आ गई है, वहाँ पर भी अब तुरंत जितने कच्चे कर्मचारी हैं, उनको पक्का करने के लिए प्रक्रियाई शुरू की जाएंगी, नई जॉब्स वहाँ पे निकाली जाएंगी, वहाँ पे जो डिटी सी सेवा हम पहले से सोच रहे थे कि उसको अरियाना में एक्स्टेंड किया जाए, पहले आती थी बसे, लेकिन अरियाना सरकार भी और वहाँ एल जी साब उसमें रोड़ा अटकाते थे कि अगर अरियाना में आ गई तो जो महिलाएं सफर करती हैं, वो में, तो मुझे लगता है कि हजारों लाखों NCR के और हरियाना के लोगों को भी इस फैसले से फायदा होगा, इसका स्वागत करते हैं और सुप्रीम कोट ने लोगतांतरिक व्योस्ता को कायम करने में बहुत बड़ा कदम उठाया करते हैं, विपक्षी एतन, नेताओं के इ गटबंदन से और नेताओं के गटबंदन से करके मोदी जी को हटाया जा सकता है, बीजेपी को हराया जा सकता है, ऐसा सोचना बेबानी है, लोगों के साथ गटबंदन करके, लोगों को अपनी योजनाए समझा के, अपने विचार से जोड़ करके, जिस दिन वो तरस्त हों का तूट जाएगा अगले एक हफते के अंदर हम अपना संगठन पूरा अनाउंस कर देंगे बीच में तरह तरह के घटना करम अपनी टाइम लाइन पे चल रहे हैं हमने का दब 15 अपरेल तक हम अनाउंस कर देंगे लेकिन जैसे बीच में घटना करम हुआ जो CBI की उसके के मुद्दे पे पूरी ताकत के साथ लड़ रहे हैं और अपना संगठन भी अगले एक सब्ता के अंदर हरियाना में हम अनाउंस करने जाए हम मैंने अभी भी बताया आपको जैसे पार्टियों के गटबंदन से नहीं से तो तरस्त हैं लोग इनको अपने यहां पे लाके ह को इन खड़ाना जीनों ने पिछले पाँछ दशक से भी ज़ादा हरियाना के उपर राज अर्याना को सिर्फ लुटा अपना खजाना भर वे वां पूछा कहा हैं आँ आपने गटबंदन आपको अकर आईायां के अर्याना में बता दीचे जिसने 12, Ebola समी हम आँ आदमी पार्टी ने जब अपना सदस्ता अभियान शुरू किया तो हमारे साथ एक महीने के अंदर 11,77,000 लोग जुड़े और पूरी तरह authentic उनके mobile पे code आया वो code उन्होंने हमारे साथ share किया सारा code feed हुआ हमारे data में एक-एक व्यक्ति के mobile नंबर उसकी सहमती समेट उसके code समेट हमारे पास मौजूद है तो 11,77,000 लोग किसी पार्टी ने एक महीने के अंदर अपनी पार्टी से जोड़े हूँ ऐसा मुझे अर्याना के इतियास में नजर नहीं आता कि हम सही तरीके से अपनी नीतियों को गाउं गाउं जाके पहुँचा पाएं हम उस कोशिश में लगे हुए हैं और जैसे ही संगठन निर्मान होगा हम गाउं गाउं तक अपनी पात पहुँचा है कोई आये तो उसका स्वागत है जो देश के लिए लड़ने के लिए आरा है उन لोगों का स्वागत है और उनका संगठन में हमेशा ही स्वागत रहता है पञजाब में आपने का सरकार बनने के बाद जो रुशान जो शाया था वो एक टाइमली जो Si होता है और टाइमली दिखाई देता है उस वक्त की जैसे ऐसे हमने बहुत दौर देखें दिल्ली में सरकार बनी तब भी रिजाइन किया तब भी दुबारा बनी तब भी तिबारा बनी तब भी हमने ऐसे बहुत दौर देखें और उसको स्टेबल करना उस वेव को यह संगठन का काम होता है वही हम संगठन बना करके उसको स्टेबल करने की कोशिश करेंगे हमारा वोट शेयर जिस मुकाम पे पहुँचा था पंजाब चुनाओ के बार आज भी वहीं पे कायम है अगर नेताओं को उस वक्त यह लगता था कि आनन आदमी पार्टी से उठा लेंगे वो मंचा तो किसी की पूरी नहीं हो सकती है तो ऐसी मंचा रखने वाले लोग अगर आएं भी और वापस जाएं भी उससे आमादमी पार्टी के कमिट्मेंट पर कोई फरक नहीं पड़ता आमादमी पार्टी अर्विंद केजरिवाल जी क और आमादमी पार्टी की विचार धारा पर चलती है जो लोगों के मुद्दें उनके लिए लड़ेंगे हमें आम लोगों की जरूरत है हमें बड़े बड़े नेताओं की जरूरत नहीं है आमादमी पार्टी ने इतिहास बनाया चन्नी को जिसने अराया आप उसका नाम नह बता पाएंगे जनता में से बहुत से लोग जिसने अमरिंदर सिंग को हराया, नाम नी बता पाएंगे बहुत सारे लोग उनका, जिसने सिद्धु को हरा दिया, जिसने बादल साब को हरा दिया, ऐसे लोगों का नाम भी नहीं जानते लोग, हम अपनी विचार धारा के दम पे चलती है आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी बड़े-बड़े नेताओं के नाम और उनकी पुरानी शोहरत और उनके लूटे हुए पैसे से नीचाब। और मुख्यमंत्री के आवास में अगर पहले के मुख्यमंत्री केम्प आफिस नहीं बनाते थे, अगर उनको 24 गंटे काम नहीं करना होता था, तो यह उनकी दिक्कत है, वहाँ पे मुख्यमंत्री के घर पे अगर केम्प आफिस बनता है और वहाँ पे 24 गंटे जनता का काम हो स कि पीजेपी के अपने कारेकर्ता ही जब उनके मुद्बे से सहमत नहीं है तो आप क्यों समय व्यर्थ कर रहें ऐसे सब सबाड़ों का मैंने आपके सारे सबालों का जवाब भी दिया खुल खे प्रश्टाचार इतने गंभीर आरोप लग रहे हैं आज के दिन में उनके तैसीलों में पैसे कैसे और यह वह इक तैसील है करनाल तो CM City है CM City के अंदर उसी तैसील में तैसील दार पकड़े गए थे पिछले उन्टा स्काफ पकड़ा गया था लाकों रुपए लेते हुए उससे पहले भी वहाँ पे एक नेकसस का बंडा फोड हुआ था अगर वहीं पे तैसील दार के उपर फिर ऐसे आरोप लगते हैं तो मुझे लगता है कि इसका मतलब आख पर पट्टी बांध रखी है गांधारी बने हुए है मनोरलाल खट्टर जी तो उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते लेकिन आवाज जरूर उड़ा सकते हैं लोगतान्तर के चौथे स्तम पे जब जब हमला होगा तो हम उनके साथ खड़े हुए नजर आएंगे पूरी ताकत से खड़े नजर आएंगे लोगतांतरिक व्यवस्था को गवर्न किया जाता है ये एक चैलेंज है लोगतंतर के सामने और उस चैलेंज को भी लोग मिल करके सुल जाएंगे लोगों ने ऐसा बहुत बार हुआ तानाशाई में आप अगर हिटलर के वक्त भी देखें तो प्रोपगेंडा चलाया जाता था रेडियो पे टीवी पे ल पूरा दिल्ली उस दिन बंध था दिल्ली के लोगों ने विरोध प्रदर्शन करके पूरे दिल्ली को जाम कर रखा था बंध कर रखा था एक पट्टी गई नहीं चली कि कहा प्रदर्शन हुआ है तो ये लोगतंतरिक विवस्था के लिए बड़ा खत्रा तो है लेकिन इस करें वह अपने आप इन सब चीदों का इलाज कर दो कर दो कर दो